जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए रामस्वरूप चतुर्वेदी जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। वीडियो पूरा अवश्य देखना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है रामस्वरूप चतुर्वेदी जी से संबंधित, और वीडियो को लाइक अवश्य कर ले सभी लोग। और आपको Self Study Classes आप डाउनलोड करना है, जहाँ पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आपके लिए बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। और यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है। ये हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज होती है, सप्ताह में दो दिन फ्री होती है, तो आप इससे अवश्य जुड़ें। Self Study Classes आप डाउनलोड करना है और आपके लिए प्ले स्टोर से Self Study Classes आप डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। यही सरसा पब्लिकेशन का माला वस्तु प्रश्न की बुक है, तो आप भी खरीद सकते हैं। रामस्वरूप चतुर्वेदी जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देखिए, रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का जन्म कब हुआ? क्वेश्चन नंबर एक है, बताइए। उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ इकतीस में, उन्नीस सौ तैंतीस में, उन्नीस सौ बत्तीस में। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा कि रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का जन्म आपसे पूछा है तो उन्नीस सौ इकतीस में इनका जन्म हुआ था, तो विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी मुख्यतः साहित्यकार हैं, नाटककार माने जाते हैं, आलोचक, कहानीकार या उपन्यासकार। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और बिल्कुल सही राइट आंसर होगा, ये माने जाते हैं आलोचक के रूप में। बिल्कुल सही राइट आंसर है, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी जो है वह आपका सही आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी को किस आलोचना के लिए व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया? हिंदी गद्य विन्यास और विकास, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, आचार्य शुक्ल आलोचना का अर्थ, अर्थ की आलोचना, भाषा संवेदना और सर्जन। तो यहाँ पर आपसे पूछा है चतुर्वेदी जी को, रामस्वरूप चतुर्वेदी जी को किस आलोचना के लिए व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया? तो हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास के लिए। बिल्कुल सही बी राइट आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी को व्यास सम्मान से कब सम्मानित किया गया था? उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी। तो आपका सही आंसर है, इनको व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी का संस्मरण है कौन सा है? जो ना भूल सका सर्जन के सेतु, या अगला विकल्प आपका यहाँ पर दिया गया है जंगल के जीव या आलोचना कथा। तो यहाँ पर देख लेते हैं, रामस्वरूप चतुर्वेदी का संस्मरण आपके लिए बताना है, तो यहाँ पर संस्मरण में हो जाएगा आलोचक, आलोच कथा आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर डी राइट आंसर हो, होगा यहाँ पर, बिल्कुल सही। रामस्वरूप चतुर्वेदी की आलोचना हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास कब प्रकाशित हुई? क्वेश्चन नंबर छह का आंसर बताना है, छह का सही आंसर क्या होगा?
रामस्वरूप चतुर्वेदी की आलोचना हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास कब प्रकाशित हुई? तो आपका राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी की आलोचना रचना भक्ति यात्रा का प्रकाशन वर्ष बताना है 2005, 2002, 2007, 2008। तो आपका सही आंसर है रामस्वरूप चतुर्वेदी की आलोचना रचना भक्ति यात्रा का प्रकाशन वर्ष पूछा गया है तो 2002 आपका बिल्कुल सही राइट आंसर यहाँ पर होगा। इनमें से कौन सी आलोचना रामस्वरूप चतुर्वेदी की नहीं है? नहीं पूछा है आपसे, यहाँ पर नहीं पूछा है, ये आपको याद रखना है। बताइए तो इनमें से कौन सी आलोचना रामस्वरूप चतुर्वेदी की नहीं है? तो नहीं में आपका हो जाएगा कामायनी के अध्ययन की समस्याएं, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी को साधना सम्मान से कब सम्मानित किया गया? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर नौ है और उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे या उन्नीस सौ छियानवे या उन्नीस सौ संतानवे। तो रामस्वरूप चतुर्वेदी को साधना सम्मान से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी ने किस पत्रिका का संपादन किया? नए पत्ते, नई कविता, का खा गा, उपरोक्त सभी। राइट आंसर है का खा गा, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो सी है वह आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है तो देख लेते हैं। रामस्वरूप चतुर्वेदी द्वारा संपादित हिंदी साहित्य कोश कितने भागों में प्रकाशित है? रामस्वरूप चतुर्वेदी द्वारा संपादित हिंदी साहित्य कोश कितने भागों में प्रकाशित है? पांच भागों में, चार भागों में, तीन भागों में या दो भागों में? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ये प्रकाशित है कितने भागों में? दो भागों में। तो विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है। हिंदी अनुशीलन शोध पत्रिका किस प्रकार की पत्रिका थी? दैनिक, साप्ताहिक, त्रैमासिक या वार्षिक? तो हिंदी अनुशीलन शोध पत्रिका किस प्रकार की पत्रिका थी? तो आपका सही आंसर है त्रैमासिक, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। तो बिल्कुल सही, यहाँ पर अपन ने देखे महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे यहाँ पर रामस्वरूप चतुर्वेदी जी से संबंधित। उन्नीस सौ इकतीस में इनका जन्म हुआ, 2003 में इनका निधन हुआ था रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का। और यहाँ पर इनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। तो इस प्रकार यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। Self study classes ऐप डाउनलोड कीजिए, जहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आपके लिए यहां पर उपलब्ध है बहुत ही कम दामों में। तो Self Study Classes ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। सरसा पब्लिकेशन कविमाला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की बुक है, तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।